फटाक 30 सेकंड में खबर डाउनलोड कीजिए Tak App, लिंक डिस्क्रिप्शन में।
दिग्विजय सिंह हमेशा अपने बयानों की वजह से चर्चित रहते हैं। इस बार चर्चा में वजह आई किसी विवादित बयान की वजह से नहीं, बल्कि उस नसीहत की वजह से चर्चा में आ गए जो भरे मंच से दिग्विजय सिंह ने अपने ही बेटे को नसीहत दे डाली गुना में। जी हां, ये नसीहत जो दी, वीडियो चर्चा में आ गया। ये कह दिया दिग्विजय सिंह ने भरे मन से अपने बेटे जयवर्धन सिंह को कि बाबा साहब, गुस्सा करना अच्छी बात नहीं, गुस्सा करोगे तो भटक जाओगे। जरा सुनिए अपने ही बेटे को भरे मन से सलाह दिग्विजय सिंह की।
यही मैं कहने के लिए आया हूं। बाकी सब चीजें आपको मैं सौंप के जा रहा हूं। बाबा साहब आपके जिम्मे हैं, अच्छा काम करे। राघव जी महाराज इसको खूब आगे आशीर्वाद देते रहे और सद्बुद्धि से काम करे। लेकिन एक बात है, गुस्सा व्यक्ति का सबसे बड़ा दुश्मन होता है। गुस्सा कभी मत करो बाबा साहब, गुस्सा कभी मत, गुस्सा मत करो। जो गुस्सा करता है वो भटक जाता है, इसलिए सबको साथ लेके चलो, सबने अपना काम करो।
सुना आपने, दिग्विजय सिंह ने अपने ही बेटे को सलाह दी। कांग्रेस से विधायक हैं जयवर्धन सिंह, और आपको ये भी बता दूं कि जयवर्धन सिंह के राजनीतिक गुरु उनके पिता दिग्विजय सिंह ही हैं, या यूं कहें राजनीतिक समीक्षक दिग्विजय सिंह ही हैं। इस कार्यक्रम में गुना में जैसे निजी कार्यक्रम में पहुंचे थे, मंदिर में दर्शन भी किए जो उनके पारिवारिक मंदिर हैं जहां जाते हैं दिग्विजय सिंह हमेशा, लेकिन भरे मन से अपने ही बेटे को नसीहत देकर बहुत कुछ संदेश दे डाला कांग्रेस नेता सांसद दिग्विजय सिंह ने, जिसमें उन्होंने कहा कि मैं इस क्षेत्र की राघोगढ़ की जनता के हवाले करता हूं जयवर्धन सिंह को, उम्मीद है कि अच्छा करेंगे। लेकिन हाँ, ये भी कह दिया कि गुस्सा जो है वो घातक होता है, गुस्सा करने वाला राह से भटक जाता है। तो दिग्विजय सिंह ने अपने ही बेटे जयवर्धन सिंह को ये बड़ी सलाह दे डाली। अक्सर अपने बयानों की वजह से कई बार विवादित बयान भी होते हैं, दिग्विजय सिंह चर्चा में आ जाते हैं। लेकिन इस बार चूंकि मामला बेटे से जुड़ा हुआ था, चर्चा का विषय बन गया कि भरे मन से ही बेटे को दिग्विजय सिंह ने सलाह ऐसी क्यों दी, जयवर्धन सिंह के गुस्से का कहीं नुकसान पार्टी को या उनकी छवि को तो नहीं हो रहा है। इन तमाम तरह की चीज़ों पर चर्चा होने लगी दिग्विजय सिंह की इस सलाह के बाद। ये भी आपको बता दूं कि दिग्विजय सिंह लगातार जयवर्धन सिंह जो उनके बेटे हैं उनसे जुड़ी हुई राजनीतिक गतिविधियों पर भी नजर रखते हैं। चाहे जयवर्धन सिंह अगर प्रदर्शन करते हैं, उनका कुर्ता भी फट जाए, तो उस समय भी दिग्विजय सिंह अपनी प्रतिक्रिया जरूर देते हैं तमाम माध्यमों पर, सोशल मीडिया के। लेकिन इस बार चूंकि भरे मंच पर एक सरकारी कार्यक्रम था, वहां पर पहुंचे थे, गुना जिले में ये कार्यक्रम था, दिग्विजय सिंह जहां पहुंचे थे मंच पर चूंकि दिग्विजय सिंह के बेटे जयवर्धन सिंह भी मौजूद थे, तो तमाम क्षेत्र के लोगों के बीच में दिग्विजय सिंह ने अपने ही बेटे को संदेश देकर ये बड़ी कोशिश भी की, या कहूं कि बता भी दिया कि सियासत कैसे करी जाती है। गुना से आप तक ये खबर पहुंचाई हमारे संवाददाता विकास दीक्षित ने। आप देखते रहें MP Tak.